दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं edubagicha। तो दोस्तों आज हम लोग समझेंगे, हम लोगों ने ब्लड चैप्टर को बहुत ही डीपली समझा है, जिसमें पार्ट वन है, पार्ट टू है, पार्ट थ्री है। और आज हम लोग क्या समझेंगे कि अगर माता-पिता का ब्लड अगर कुछ भी हो रहा हो तो उनसे उत्पन्न हुए संतान का ब्लड ग्रुप क्या होगा। जैसे कि मान लीजिए माता-पिता के किसी माता का किसी मेल का ब्लड ग्रुप ए है और उसके फीमेल का ब्लड ग्रुप बी है, तो उससे होने वाले बच्चे में कौन सी ब्लड ग्रुप की संभावना होगी, उसके बारे में हम समझेंगे। तो देखिए यहाँ पहले है कि बच्चों में संभावित ब्लड ग्रुप, क्या ब्लड ग्रुप संभव हो सकता है। तो इसमें हम लोग एक मेथड से समझेंगे, एक यूँ समझिए कि एक ट्रिक है, उसके हिसाब से हम लोग समझेंगे। अब क्या है ये ट्रिक देखते हैं। ओनली फाइव ट्रिक है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है याद रखने के लिए। देखिए ये पहला नंबर जो है, अगर किसी मेल का ब्लड ग्रुप ए हो और फीमेल का बी हो, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि फीमेल का ए हो और मेल का बी हो, ये ज़रूरी नहीं है, इसमें से कोई एक मेल हो सकता है और दूसरा फीमेल हो सकता है, ये भी मेल हो सकता है, ये भी मेल हो सकता है, या दोनों में से कोई भी फीमेल भी हो सकता है। ठीक है, इतना तो समझ गए होंगे। तो ये जो मेल और फीमेल का ब्लड ग्रुप ए और बी है, तो इससे जो बच्चे उत्पन्न होंगे इसमें सभी प्रकार के ब्लड ग्रुप होंगे, यानी कि इसमें ब्लड ग्रुप ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, ए बी भी हो सकता है और ब्लड ग्रुप ओ भी हो सकता है। तो इसमें सभी ग्रुप आएंगे। दूसरा मेथड हम लोग का क्या है कि अगर किसी मेल या फीमेल का ब्लड ग्रुप ए बी है और ए बी के साथ दूसरा कोई भी ग्रुप आ जाए, ए बी के साथ दूसरा कोई भी ग्रुप आ जाए, तब उससे होने वाले संतान में सिर्फ ओ को छोड़कर, ओ को छोड़कर बाकी सभी ग्रुप हो सकते हैं, ऑल ग्रुप एक्सेप्ट ओ। ठीक है, तो ये भी हम लोग समझ गए, ये भी कोई बड़ी चीज़ नहीं है। ओ एंड अदर, अगर ब्लड ग्रुप ओ रहे और ओ के साथ किसी अदर ग्रुप का संयोग हो रहा हो तो उस केस में क्या होगा कि ये ज्यों का त्यों बच्चों में आ जाएगा, यानी ओ के साथ अदर का संयोग हुआ तो बच्चों में भी या तो ओ होगा या फिर अदर होगा, जो यहाँ पे है वहाँ होगा या फिर एक ओ होगा। तो ये तो एकदम सिंपल है, इधर जैसे है यानी माता पिता का जैसा होगा वही दोनों चिल्ड्रेन में भी होगा। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं कि अगर ओ का ए बी के साथ हो तो क्या होगा।
ब्लड ग्रुप ओ का ए बी के साथ होगा तो ये कभी हो ही नहीं सकता है। ब्लड ग्रुप O A B के साथ कभी नहीं आ सकता है, इसलिए नेवर टुगेदर, ये एक साथ कभी नहीं आएगा। आगे समझते हैं, ये मान लीजिए कि दोनों सेम ब्लड ग्रुप वाले हों, यानी मेल और फीमेल दोनों का ब्लड ग्रुप सेम हो, तो उस कंडीशन में क्या होगा? उस कंडीशन में होगा कि उनसे उत्पन्न बच्चों में या तो ओ होगा, ओ होगा और नहीं तो इसी सेम में से कोई एक, चूंकि ये तो दोनों एक ही है, इसमें से कोई एक ग्रुप आ जाएगा। हो गया, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है। आइए एक बार रिवाइज हम करते हैं। अगर मेल का या फीमेल का ए बी, मेल और फीमेल में ए और बी हो तो उससे उत्पन्न बच्चों में सभी ग्रुप आएंगे। याद रखने वाली बात है, पहला नंबर सभी ग्रुप। दूसरी बात है कि ए बी ब्लड ग्रुप वाले अगर अदर किसी भी ग्रुप के साथ आ जाएं तो उसमें सिर्फ ओ को छोड़कर बाकी सारे ग्रुप आ सकते हैं। क्लियर। थर्ड नंबर में है कि ओ का अदर के साथ अगर रिएक्शन हो रहा है तो यहाँ पे सेम वैल्यू आ जाता है। ओ का अगर अदर के साथ हो रहा है तो उधर बच्चों में भी या तो ओ नहीं तो अदर जो है वो होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, ओ का ए बी के साथ कभी रिएक्शन नहीं हो सकता है, यानी एक साथ आ ही नहीं सकता है। कहने का सेंस ये है, ओ ए बी कभी एक साथ नहीं होगा। नेक्स्ट देखेंगे, अगर ब्लड ग्रुप सेम कंडीशन में हो, यानी मेल और फीमेल दोनों में एक ही तरह का ब्लड ग्रुप हो, तो बच्चों में या तो ओ होगा और नहीं तो ये जो सेम वैल्यू है उसमें से कोई एक वैल्यू आएगा। ठीक है, तो ये पांच तरह का ट्रिक है। इसी ट्रिक के आधार पे हम लोग सारे ब्लड ग्रुप को एक एक करके देख सकते हैं। अब हम देखते हैं कि यही हमारा एक चार्ट है जिसमें से दस गो चार्ट है। इसी दस के चार्ट को हम लोग देखेंगे और टोटल समझ जाएंगे कि क्या है इसका कॉन्सेप्ट। तो देखिए, हम लोगों ने पहले बॉक्स में ओ के साथ का सीक्वेंस किया है, दूसरे बॉक्स में ए के साथ वाला किया है, तीसरे वाले में बी के साथ किया है और चौथा बॉक्स एंड लास्ट बॉक्स में ए बी वाले के साथ किया है। तो देखते हैं ओ का जब ए के साथ हो रहा हो तो हमने पढ़ा है कि ओ का अगर अदर के साथ हो तो ओ आएगा और अदर जो है वो आएगा। तो देखिए, ओ का अगर ए के साथ आ रहा है तो पहला तो ओ आएगा, ये तो श्योर ही है, ओ आना ही आना है, और दूसरा अदर जो होगा यहाँ पे वो चीज़ सेम उठकर यहाँ आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे अदर में क्या है, ए है, तो सेम वैल्यू यहाँ पे ए आ जाएगा। अगर मान लीजिए मेल या फीमेल में किसी का ओ है और किसी का ए है तो उससे जो बच्चे होंगे उसमें संभावित ब्लड ग्रुप या तो ओ हो सकता है या फिर ए हो सकता है। क्लियर।
सेम प्रोसेस है, अगर ओ का बी के साथ हो तो ये भी इसी मेथड पे काम करेगा कि एक तो ओ आ जाएगा और एक जो अदर वैल्यू है वो उठ के आ जाएगा। क्लियर? ठीक है। ओ का ए बी के साथ देखते हैं, तो हमने पढ़ा था, अभी जस्ट पढ़े हैं कि ओ का ए बी के साथ कभी संयोग नहीं बन सकता है, यानी ओ और ए बी कभी साथ नहीं आ सकते हैं। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि ओ और ए बी तो आएंगे ही आएंगे नहीं किसी भी हालत में, तो बचा दो, या तो ए और नहीं तो बी, इसी दोनों में से कोई आ जाएगा। क्लियर? अब देखेंगे ये सेम वैल्यू वाला कंडीशन। सेम वैल्यू वाला कंडीशन हम लोग देखे थे कि जब भी सेम वैल्यू वाला कंडीशन था या तो ओ आता था या फिर सेम वाला में से कोई एक आ जाता था। तो देखिए ये ओ ओ है तो या तो ओ आएगा और नहीं तो सेम में से कोई एक आ जाएगा। क्लियर? तो ये भी हो गया, यहाँ पे हो गया। अब देखते हैं ए के साथ वाला कंडीशन। तो आइए देखेंगे ए का ए के साथ का संयोग। तो ए का ए के साथ का मतलब क्या हुआ कि ये सेम वैल्यू है, सेम वैल्यू, तो सेम वैल्यू वाला मेथड क्या कहता है कि या तो ओ होगा और नहीं तो सेम वैल्यू होगा। तो ओ होगा, इसमें या तो ओ हो जाएगा और नहीं तो सेम वैल्यू का कोई एक होगा। यानी इसमें मेल फीमेल में अगर दोनों में, या तो मेल और फीमेल दोनों का ब्लड ग्रुप अगर सेम है, ए ए ही है, तो उससे जो बच्चे होंगे उसमें संभावित ब्लड ग्रुप या तो ओ होगा और नहीं तो ए होगा। ठीक है, अब देखते हैं ए का बी के साथ। तो ए का बी के साथ हमने पढ़ा था कि अगर मेल और फीमेल में कोई ए हो और कोई बी हो तो उससे होने वाले बच्चों में ऑल ग्रुप्स आते हैं, जितने भी ग्रुप हैं सारे ब्लड ग्रुप आते हैं। तो ए का बी के साथ में क्या आएगा, ए भी आएगा, बी भी आएगा, ए बी भी आएगा और ओ भी आएगा। क्लियर? अब लास्ट है इसमें का सेकंड खंड का ए का ए बी के साथ। तो हमने ए का ए बी के साथ क्या पढ़ा था कि ए बी का अगर अदर के साथ हो, ए बी का अदर के साथ हो तो उसमें ओ को छोड़कर बाकी सारे ग्रुप्स आते हैं। तो देखिए ए बी का अगर अदर के साथ हो रहा है, ए बी का ए के साथ हो रहा है, तो ओ को छोड़ना है, बाकी सभी आएगा। तो ए आएगा, बी आएगा और ए बी आएगा। क्लियर? अब चार थर्ड नंबर देखेंगे जो कि एट सीरियल नंबर पे है कि अगर बी और बी, यानी कि बी और बी का मतलब हो गया कि ओ एंड बी, क्योंकि ये सेम वैल्यू है तो सेम वैल्यू में या तो ओ और नहीं तो सेम वैल्यू, तो सेम वैल्यू में या तो ओ और नहीं तो सेम वैल्यू, कोई उठ के एक आ जाएगा यहाँ पे ओ और बी।
अब बी का ए बी के साथ देखते हैं, तो ए बी के साथ अदर वाला रिलेशन हम लोग पढ़े थे कि ए बी के साथ अगर अदर कोई भी हो तो सिर्फ ओ छोड़ देना है, बाकी सारे ब्लड ग्रुप आ जाएंगे। तो ओ छोड़ दीजिए, बाकी ए भी आएगा, बी भी आएगा, ए बी भी आ जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं लास्ट वाला ए बी और ए बी का। तो यहाँ ध्यान देने वाली बात है, ध्यान देने वाली बात क्या है कि ए बी का कभी हम सेम सेम वाला मेथड पे नहीं जाएंगे। जहाँ ए बी आएगा यानी मेल का ए बी और फीमेल का भी ए बी, तो उस कंडीशन में सेम सेम वाला वैल्यू यानी ये वाला रूल हम लोग का काम नहीं करेगा। उस कंडीशन में ए बी का अदर वाला के साथ जो रिलेशन था वो काम करेगा। और यही बात हमेशा ध्यान में रखना है, मैक्सिमम यहाँ पे लड़के गलती कर देते हैं, ठीक है, जो कि अब हम लोगों को नहीं करना है। ए बी का ए बी होगा तो देखने में तो सेम हो जाएगा, हम लोग का मेथड भी वही कह रहा था कि हाँ सेम सेम रहे तो या तो ओ आ जाएगा, नहीं तो एक सेम वैल्यू में से कोई एक आ जाएगा। लेकिन यहाँ ये वाला मेथड नहीं लगाना है, यहाँ पे लगेगा ए बी एंड अदर वाला मेथड। तो जब ए बी और अदर वाला मेथड क्या, क्या कहता है कि ओ को छोड़कर बाकी सभी, तो ओ को छोड़कर ए होगा, बी होगा और ए बी होगा। तो ये कंडीशन है। अब देखिए ये कितना हुआ, चार हो गया ओ के साथ, ए के साथ तीन हुआ। अब अच्छा ये तीन क्यों हुआ, ए के साथ भी तो चार होना चाहिए, बिल्कुल चार होनी चाहिए। ए का ए के साथ हुआ है, ए का बी के साथ हुआ है, ए का ए बी के साथ हुआ है। अब ए का ओ के साथ होना चाहिए जो कि ऑलरेडी हो गया है। यहाँ पे देखिए ए का ओ के साथ हो गया तो इसलिए ये तीन हो गया। फिर इधर दो क्यों हुआ, क्योंकि बी का बी के साथ और बी का ए बी के साथ हुआ है, और बी का ए के साथ यहाँ हो गया है और बी का ओ के साथ यहाँ हो गया है। क्लियर। फिर आगे वाला वैसा ही है, ए बी का ए बी, चूंकि ए बी इसमें भी आ गया, इसमें भी आ गया और इसमें भी आ गया, बाकी तीन का ऊपर हो चुका है, लास्ट वाला ये बचा था। तो इसको ध्यान में रखना है। और, और इस तरह से आज, आज जो है ब्लड चैप्टर हम लोग का टोटली रूप से हम लोग पढ़ लिए। अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ब्लड जनरेट कैसे होता है, बनता कैसे है, क्या क्या उसका नाम है, क्या उसका बायोलॉजिकल टर्म में क्या बोलेंगे, ये सारे चीज़, प्लाज्मा, कार्पल्स, ये सब चीज़ हम लोग पढ़ लिए। पढ़ने के बाद अब क्या हुआ कि अब ये फाइनल रूप से हम लोग का एक पूरा समरी हो गया। अब इसको आराम से देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और एंजॉय कीजिए। जय हिंद।